एलजी साहब, ये what kind of statements you are giving? पूरे जम्मू कश्मीर को, हिंदुस्तान को पता है कि जम्मू कश्मीर पहले भी था इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया, आज भी है और हमेशा रहेगा। ये क्या स्टेटमेंट दे रहे हो आप एलजी साहब? ऐसे स्टेटमेंट्स आप यहां मत दीजिए। आपने वैसे भी हमारे जम्मू कश्मीर में बड़ी अफरा तफरी मचा के रखी हुई है। आपको हमारी जम्मू कश्मीर की जनता बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। आप देखिए, जगह जगह नारे लगते हैं, हमको नहीं चाहिए LG go back, go back. लोग ये तक भी नारे लगा रहे हैं, यूपी वाला नहीं चलेगा। कविंदर गुप्ता साहब, प्लीज हाथ जोड़ के विनती है कि ये बेतुकी बयानबाजी मत कीजिए, नॉनसेंस। कविंदर गुप्ता जी, ये जो आपने स्टेटमेंट दिया है कि कुछ पैसे ले दे के इन्होंने ये किया है, this is very very condemnable. आपको ये इस तरह के जो बयानबाजी कर रहे हो, आपको बिल्कुल शोभा नहीं देती।
जम्मू और कश्मीर को हिंदुस्तान का अटूट अंग बनाने के बाद वापस यूपी आ जाऊंगा। ये बयान गुज़श्ता कल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की जानिब से सामने आया था, जिसके बाद सियासी लीडरान ने अपना अलग अलग रद्द अमल इस पर जाहिर किया। बहरहाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जयेश गुप्ता जी, इनसे हम बातचीत करेंगे और इनका रद्द अमल जानने की कोशिश करेंगे। जयेश, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि क्या आप मानते हैं जम्मू और कश्मीर हिंदुस्तान का अटूट अंग है या नहीं है?
देखिए, मुझे जो एलजी साहब ने जो स्टेटमेंट दिया है कि मैं जम्मू कश्मीर को पहले हिंदुस्तान का इंटीग्रल पार्ट बनाऊंगा तो उसके बाद मैं वापस यूपी चला जाऊंगा। अरे आप एलजी साहब, ये what kind of statements you are giving? पूरे जम्मू कश्मीर को, हिंदुस्तान को पता है कि जम्मू कश्मीर पहले भी था इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया, आज भी है और हमेशा रहेगा। ये क्या स्टेटमेंट दे रहे हो आप एलजी साहब? ऐसे स्टेटमेंट्स आप यहां मत दीजिए। आपने वैसे भी हमारे जम्मू कश्मीर में बड़ी अफरा तफरी मचा के रखी हुई है, जगह जगह यहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आप स्मार्ट मीटर्स को लेके देखिए, आपने हमारी बहनों को, हमारे बूढ़ों को, हमारी माओ को रोडों पे खड़ा करके रख दिया है। Then property tax में कितने यहाँ पर प्रोटेस्ट हुए हैं अभी यहाँ पर, then slow toll plaza को जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं। हर कोई व्यक्ति यहाँ पर युवा प्रोटेस्ट कर रहा है, रिक्रूटमेंट कैंसिल हो रही है। आपने एक भी प्रोटेस्ट को मान्यता नहीं दी है। आपने ये नहीं कहा कि मैं आपकी डिमांड फुलफिल करता हूं। आज यहां पर क्या माहौल खड़ा कर दिया आपने, हर कोई बंदा परेशान है और उस पर आप you are giving this kind of statement. आपको ये स्टेटमेंट यहां पर देने की कोई जरूरत नहीं है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, Jammu Kashmir is an integral part of India, पहले भी था, आज भी है और हमेशा भी रहेगा।
यूटी को संभालने वाला एक शख्स इस तरह का स्टेटमेंट देता है, आम लोगों पर इसका क्या असर पड़ेगा, लोगों में क्या मैसेज जाता है इस स्टेटमेंट?
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, मेरे को भी जब मैंने स्टेटमेंट सुना तो मेरे को इतनी आहत हुई है, तो एक आम पब्लिक पे कैसा लगेगा? This is very very bad, condemn करता हूं। इनफैक्ट एलजी साहब, आप यहां पर, मैं पहले भी कह चुका हूं कि आपको हमारी जम्मू कश्मीर की जनता बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। आप देखिए, जगह जगह नारे लगते हैं, हमको नहीं चाहिए LG go back, go back. लोग ये तक भी नारे लगा रहे हैं, यूपी वाला नहीं चलेगा।
और एलजी साहब पीछे ये भी कहा कि मैं यहां पर ऐसी मिसाल खड़ी करके जाऊंगा कि बाद में लोग बोलेंगे कि मुझे ऐसा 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 कोई एलजी आया था। जनाब, मिसाल जरूर कायम करेंगे, लेकिन ऐसी होएगी कि आप कोई भी ऐरा गैरा नथु कोई भी हमें दे दीजिए एलजी, कोई यहां का वहां का कोई भी चलेगा, लेकिन मनोज सिन्हा जैसा एलजी हमें नहीं चाहिए। ऐसी मिसाल आप देके जाएंगे यहां पर।
जी, इस वक्त इंडिया वर्सेस भारत का भी लगातार मुद्दा चल रहा है और ये कहा जा रहा है कि इंडिया की बजाय अब भारत का नाम जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। किस तरह से देखते हैं आप इस पूरे मुद्दे को और क्या इंडिया का नाम मिटा देना चाहिए और खाली भारत रखना चाहिए?
देखिए, मैं कहना चाहूँगा, देखिए हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट वन आर्टिकल आर्टिकल वन पे लिखा हुआ है, साफ शब्दों में लिखा हुआ है इंडिया that is Bharat, यानी कि इंडिया भी है भारत भी है। चलो ठीक है, अभी ये डॉक्यूमेंट्स में यूज कर रहे हैं कि you know Bharat Bharat काफी यूज हो रहा है, फाइन आप कीजिए, लेकिन ये स्पेकुलेशन बनाई जा रही है कि ये जो अभी स्पेशल पार्लियामेंट का जो सेशन होने वाला है, ऐसे लोग कह रहे हैं, स्पेकुलेशन है कि हो सकता है कि आप इंडिया को हटा दो और भारत को भी, भारत को ही यूज करो। लेकिन प्रधानमंत्री जी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप भारत को यूज करना चाहते हो कीजिए, बहुत बहुत अच्छी बात है, हमको भारत से प्रेम है, लेकिन किसी भी हालत पे आप इंडिया को प्लीज हटाइएगा मत, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे, हमारे हिंदुस्तान के, हमारे इंडिया के लोगों के इमोशंस जुड़े हुए हैं। क्योंकि जब से हमने, हमने होश संभाली है, हमने इंडिया और भारत सुना हुआ है, और वैसे भी पूरे पूरे वर्ल्ड में इंडिया, इंडिया का नाम आज फेमस है। तो इसलिए मेरी आपसे प्रधानमंत्री जी गुजारिश है कि आप भारत को जितना यूज कीजिए कीजिए, अच्छी बात है, लेकिन एट the same time ये आपने इंडिया को नहीं हटाना है। ये हमारे दोनों चीजें रहनी चाहिए, इंडिया एंड भारत, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है इंडिया that is Bharat.
Jayesh जी, एक आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूंगा। सरोर टोल प्लाजा को लेकर आप भी युवा राजपूत सभा की सपोर्ट में लगातार खड़े रहे, लेकिन गुज़िश्ता कल बीजेपी के एक सीनियर लीडर और डिप्टी सीएम कविंदर गुप्ता जी ने युवा राजपूत सभा पर कई सवालिया निशानात खड़े कर दिए। उन्होंने ये कहा कि ये ड्रामेबाज हैं, ये चंद पैसों के लिए वहां पर गए हुए थे, वहां पर इन्होंने प्रोटेस्ट किया। किस तरह से देखते हैं कविंदर गुप्ता जी के स्टेटमेंट?
देखिए, वैसे तो मैं आपको बता दूं, ये जो सरोर टोल प्लाजा का इशू था, पहले अरेस्ट होने से पहले युवा राजपूत सभा का जो एक बॉडी लैंग्वेज थी, बड़ी स्ट्रांग थी, बड़ी अग्रेसिव थी, जिसकी हर कोई तारीफ कर रहा था। लेकिन ये भी फैक्ट है कि वो अरेस्ट होने के बाद जब वो बाहर आए तो उनका जो बॉडी लैंग्वेज था काफ़ी डाउन था, जो लोगों ने पसंद नहीं किया। ये भी एक फैक्ट है। I don't know उसका रीज़न क्या है, कई लोग बोलते हैं डराया है, धमकाया है, पता नहीं क्या क्या किया है। <clears throat> लेकिन कविंदर गुप्ता जी, ये जो आपने स्टेटमेंट दिया है कि कुछ पैसे ले दे के इन्होंने ये किया है, this is very very condemnable. आपको ये इस तरह के जो बयानबाजी कर रहे हो आपको बिल्कुल शोभा नहीं देती। और आप कह रहे हो कि ये जो सरोर टोल प्लाजा है, मतलब वो इसको एक तरह से लीगलाइज बता रहे थे। अरे क्या बात कर रहे हो आप कविंदर गुप्ता जी, आपके मंत्री सभी ने बोल दिया है, सभी ने बोल दिया, पूरा जम्मू कश्मीर बोल रहा है। Then आपका नितिन गडकरी, then आपका गंगा, then Yugal Kishore, हर कोई बोल चुका है।
क्या, क्या कविंदर गुप्ता जी की पावर एमपी से भी ज्यादा है?
देखिए, इनकी पावर शावर कुछ नहीं है, बहुत बहुत that is very very bad. इनकी पास्ट में भी इन्होंने स्लिप ऑफ टंग हुआ है, कुछ ऐसे वैसे शब्द इन्होंने बोले हैं जो मैं आपको बताना नहीं चाहता, जिसके कारण बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई है। तो अगेन इन्होंने ये बोला है कि पैसे ले दे के ऐसा नहीं बोलना चाहिए, this is very condemnable. आज इन्होंने युवा राजपूत सभा वालों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया है और मैं इसके माध्यम से कहना चाहूंगा, युवा राजपूता युवा राजपूता सभा, आप क्योंकि आप पे सवाल निशान उठ रहे हैं और इन्होंने कविंदर गुप्ता जी ने तो बोल दिया है जो बिल्कुल मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत है। आप युवा राजपूत सभा, आप प्लीज सामने आइए। जो लोग आप पे सवाल निशान उठा रहे हैं, आप जैसे पहले अग्रेसिव थे, अग्रेशन था, आपकी बॉडी लैंग्वेज बड़ी स्ट्रांग थी, आप सामने आइए। सरोर टोल प्लाजा का मुद्दा उठाइए, जैसे आपकी लोग इज्जत कर रहे थे, मान सम्मान दे रहे थे, आप उठाइए। ये इसको टोल प्लाजा को हटना चाहिए because it is totally illegal. मैं फिर से आपकी जनता को बताना चाहूंगा कि दो सरोर टोल प्लाजा के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो साठ किलोमीटर का होता है, इसका पैंतीस किलोमीटर है और यूटी में टोल प्लाजा नहीं होता। और तीसरी जो बड़ी बात कि जो रोड है टोटली खराब है, टोटली डैमेज रोड है, तो आपका ये बनता ही नहीं है सरोर टोल प्लाजा। तो युवा राजपूत सभा प्लीज आप आगे आइए और कविंदर गुप्ता साहब प्लीज हाथ जोड़ के विनती है कि ये बेतुकी बयानबाजी मत कीजिए, नॉनसेंस।
चलें, बहुत बहुत शुक्रिया। जयेश गुप्ता जी थे हमारे साथ, जिन्होंने मुख्तलिफ मसाइल को लेकर हमारे साथ बातचीत की, चाहे वो इंडिया वर्सेस भारत का मुद्दा हो, चाहे वो एलजी साहब का स्टेटमेंट हो या फिर कविंदर गुप्ता जी का स्टेटमेंट हो, इन तमाम तर मुद्दों को लेकर इन्होंने हमारे साथ बातचीत की। आप लोगों की क्या कुछ राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।